हेलो फ्रेंड स्वागाता का माई प्रॉजेक्ट से लारावेल करते हुए तो आई से एक हम कंटिन्यू करते हैं हमने हमारे प्रॉटर को डिलीर किया था आज के इस टूटर में हम इसे एडिट करेंगे तो सबस्रें में इस एडिट विटन के क्लिक पर एंग लिंक बनाना जिस पर सारी इंपोमेट उप होगी और हम उसमें चेंजेस करके इस अब्डेट कर पाएंगे सबसे हम इसके एडिट पर एक यूरल बनाते हैं तो हम जाते हैं मेनेस्च पॉर्टल पर और हम यहां पर यूर्ल हम से करते हैं पेस्ट और यहां पर लिखेंगे डिलीट पॉर और हम click करते हैं edit पर ते देखे हम यहां पर id मिल रहे हैं लेकिन अब भी हम आदा function work नहीं करा क्यों हम इसकी routing नहीं किये तो हम इसकी routing करना होगी तो हम आते हैं web.php में then इसी routing को srds हम copy करेंगे then यहां पर हम delete की जगा लिख देंगे edit portal और यहां पर भी देंगे edit portal और इस method को हम create करते हैं हमारे admin controller पर यहां हम लिखते हैं public function edit portal इसके अंदा हम पास करते हैं id echo dollar id and save again हम करते हैं download तो यह देखे हमें id मिल रही है अब हमें इस id का इसके करते हैं हमारे इस table से user की information fetch करना है तो यहां पर हम लिखते हैं dollar data portal info then इसके अंदर हम portal की information लेंगे तो इस statement को हम करता है copy क्योंकि same statement रहेगा और यहां पर हम करते हैं semi colon then यहां पर हम करते हैं echo pre then यहां पर हम करते है print r और उसके करते है paste then save again हमसे करते हैं reload तो हमें information print होगी है आपर तो यह दिखिए साई information आ चुकी है यह दिखिए name, email, mobile number और password अगरा सब पूर्च आ चुका है तो अब हमें इससे update करने के लिए form पर show कराना होगा तो यहां पर हम load करेंगे एक view तो इसे हम अटाते है यहां पर हम करेंगे return view और view होगा admin के अंदर edit portal तो हम इस file को create करते है हमारे admin के अंदर तो इसके लिए हम जाते है root पर then इसके बार हम जाएंगे resource view and admin के अंदर .blad.php and इसके लिए हम html चाहिए तो हम html manage portal से copy करेंगे तो हम इसके html को copy करते है then यहां paste करते हैं इसमें से हम unnecessary content को remove करेंगे तो यहां पर होगा edit portal then यहां पर हम लिखेंगे edit portal and यहां पर भी होगा edit portal then इसके बाद हमें इस button कोई जोड़ा था नहीं तो हम इस button को आसे remove करेंगे then header हम हम हेडर रिमुआ कर जाते हैं इसका पूरा क्योंकि header में कोई content नहीं है And इसके बाद हमें table की भी जरूत नहीं तो हम इस table को भी remove करेंगे then इस table की जग़ा हमें एक form की जरूत होगी तो हम form copy करेंगे हमारे इस pop-up से हम इस pop-up में already form बनाया हुआ है तो हम इस form को यहां से करते हैं copy इस हम कर लेते हैं हैं से cut और इस pop-up को हम कर जाते हैं remove. Then इस form को हम show करेंगे, skip body पर. यहाँ पर हम इसे करते हैं show, then इसे हम align कर लेते हैं. देखिए align हो चुका है, then हम इसे करते हैं save, again हम इसे reload करेंगे इसका output चेक करते हैं. Then इसका output हमें आया नहीं हम देखते हैं, save नहीं क्या चाहिए है, हम इसे again करते हैं save and reload. यह देखिए हमारा view load चुका edited portal, अब इसके अंदर हमें information फिल करना है. तो इसके लिए हम जो portal info इसका इसका इस करेंगे, और यहाँ पर सारी information show करेंगे, तो यहाँ पर हम लिखते हैं value, then value के अंदर उसे लेम यहाँ पर लिखेंगे. पॉर्टल में जो name है वो, इसी तरही के सम सभी information show print करेंगे आपर, then यहाँ पर होगा password, then password के बाद होगा mobile number, then यहाँ पर होगा mobile number, then हम password को show नहीं करेंगे, password अगर होगा तो हम उसे update करेंगे, अदरवाइस हम ignore करेंगे, और यहाँ पर हम लिखते हैं update, then save, again हम उसे करते हैं reload, तो हमने data जो हमारा array है, उसे हमने view पर pass नहीं किया है, तो हम इसे view पर pass करना होगा, तो हम यहाँ पर गाएंगे comma, then लिखने data and save, again हम इसे करते हैं reload, तो यह रिखिए, यहाँ पर जो भी हमने information दीती, वो आ रही है लेकिन यहाँ पर email की जगा password आ रहा है, तो हम देखते है email जगा password क्यों आ रहा है, और हम आते है email पर, यहाँ पर हमने password लिख दिया इसलिए आ रहा है तो यहाँ पर पास्वर जगा लिखिए email, तो यहाँ पर हम कर देते हैं, यहाँ पर हमारा email आ चुकिए है, अब हम इसे update करना है, तो सब्सक्राइब हम इसके form पर URL बनना होगा action का, तो हम इसके form tag पर आते हैं, यहाँ पर add new portal है तो हम इसे कर देंगे, edit portal, then इसके में routing करना होगी तो इसके हम जाते हैं, web.php पर, then इस हम करते हैं copy, और जो route बनेगा वो पोस्ट टाइप का ते हैं, रिखने हैं post, और इसमें हम method pass कर देते हैं हमारी edit portal, तो यहाँ पर हम देते हैं हमारे route का नाम और इसमें some id remove कर देते हैं, then यहाँ पर भी हम देंगे, route का नाम, then इस function का हम create करते हैं हमारे admin controller पर, यहाँ लिखेंगे public function, then इसके अंदर हम request का refresh schedule बनाते हैं, यहाँ लिखने है request और यहाँ लिखने है request, request और इसमें जो भी data हम उसे print करेंगे, यहाँ पर हम करते हैं print task all, then save, इसमें हमें एक id की भी जड़ोत होगी, click update करने के लिए where condition जड़ोत होगी, तो यहाँ पर हम input type hidden बनाएंगे, input type hidden, then इसका name होगा id, और value हम लिखेंगे, portal के अंदर जो हमें id मिल रही है, वो, then इसे हम save करते हैं, again हम reload करके form को submit करेंगे, just through, तो यहाँ पर error आ गई है, के edit portal duplicate हो चुका है, तो हम इसे सही करना होगा, तो हम इसे function का नाम change करते हैं, edit portal, sub करते हैं का नाम, और इसे हम करते हैं, copy, then यहाँ पर में देंगे, edit portal sub, then routes में देंगे, edit portal sub, then save करते हैं, again हम करते हैं, say reload, then form करते हैं, submit, इसे हम करते हैं, inspect, then network माइंगे हम, then click करेंगे हैं आपर, तो password fill required है, इसे हमें unrequired करना होगा, तो हम इसे required हरागे, तो हम इसे हम required को remove करेंगे, then save, again हम इसे करते हैं, reload, network करेंगे, और इसके बाद हम यह करते हैं, click, तो यह दिखे, exit portal sub में हमें पुरी information मिल रही है, इसमें हमारा token मिल रहा है, then name, email, mobile number, और password आ रहा है, then id भी है, तो अब हमें इन सबी को update करना है, तो update करने के लिए हम आते हैं हमारे controller पर, then यहां पर social media में, तो आप first record को target करना होगा, यह update करने के लिए हम first record की reload होती है, तो यहां पर हम लिखते है, portal request to, then id जो होगी वह हमें मिलेगी, request में, तो हम लिखते है, request में जो id है, उसमें हम get करेंगे, then one by one हम informed update करेंगे, तो तो film देंगे, जो portal के अंदर जो name है, उसमें हम request में जो name है, वह assign करेंगे, then name के बाद देंगे email, then इसके बाद होगा mobile number, mobile number, then सबसे last time हमें पास्वर जाईए, तो पास्वर टो वे लिख से लाएंगे, कि इस request के अंदर जो पास्वर है, वो अगर not equal to null होगा, तब ही हमारी ये if block चलेगा, इसके अंदर portal के अंदर जो पास्वर्ड है, वो हमारे request दो पास्वर्ट से replace हो जाएगा, then सबसे last time हम इसे करेंगे update, यहाँ परम करते हैं से update, and save, इसके बाद हम यहाँ पर करते हैं echo, JSON in code, then हम लिखेंगे, array, status, true, message, portal, successfully, updated, then यहाँ पर हम लिखते है, reload में, url, then जो url होगा होगा हम पास्वर्ट करेंगे, हमारा device url, जिसका माईजी लिस्ट हो रही है, यहाँ पर हम url पास्वर्ट करेंगे, परहसे करते हैं copy, और यहाँ पर हम करते हैं parent, then semicolon, जार्द हम इसे update करते हैं, तो हम test को update करेंगे, तो हम test को update करेंगे, तो हम से करते हैं edit, then test copy लिखते हैं इस पर, then इसे करते हम update, जिरीकिए portal successful update हमारा में इसा आ चुका है, वह reload में करते हम चेक करते हैं, यहाँ पर भी आ चुका test copy, मतला हमारा जो data है, वह हमारे data विस की टेबल में update हो चुका है, जिरीकिए test copy हमारे पर record आ चुका है, यह हमारा order session complete हो चुका है, तो friends अभी के चुटिए में इतना ही, अगर आपको वीडियो पंगर से like and share करें, और हमारे channel को जो subscribe करें, ताके हम जो भी नए वीडियो upload करें की update आपको मिलते रहे, और friends अगर आप मेरे और भी different type के project control देखना चाते हैं, तो आप मेरी website विजू कर सकते हैं, आपको मेरी website के लिए इस वीडियो की description में मिल जाएगी, thank you for watching.